Good morning friends, मैं doctor V K Mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. At the outset I request, ये साइंटिफिक चैनल है, ये साइंटिफिक डेलिब्रेशन है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को शेयर करें। आज मैं बात करूँगा ANTI INFLAMMATORY FOODS के बारे में, जिनमें मैंने पहले दो वीडियोस में भी बात की। आज मैं बहुत सारे उन क्वेश्चंस पे बात करूँगा जो आपके जेहन में, आपके मन में, आपके दिमाग में आते हैं। बहुत सारे लोगों के दिमाग में क्वेश्चन आता है कि जो इंफ्लेमेशन हो कहां से जाता है, जिसके लिए ANTI INFLAMMATORY FOODS की जरूरत है। तो बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आपके मन में आते हैं, लेकिन आप कभी उनको पूछ नहीं पाते, सामने रख नहीं पाते। उन क्वेश्चंस के बारे में बात करूँगा, इसको जरा ध्यान से देखिए। नाउ खाने में ऐसी क्या चीजें हैं जो आपकी बॉडी के अंदर इंफ्लेमेशन करने की ताकत रखती हैं। इंफ्लेमेशन होगा तो ज्वाइंट पेन होंगे, मसल पेन होंगे, थकान रहेगी, एंड आप सवेरे सो के उठेंगे तो पूरा का पूरा शरीर आपका जकड़ा हुआ महसूस होगा। इसके अलावा हार्ट डिजीज, डायबिटीज, आर्थराइटिस, इनके होने का खतरा बढ़ जाएगा। तो ऐसी खाने की क्या चीजें हैं जो प्रो इंफ्लेमेटरी होती हैं या इंफ्लेमेशन करने की ताकत रखती हैं? कोई भी फ्राइड फूड्स जो आप इस्तेमाल करते हैं वो वास्तव में इंफ्लेमेशन करने की ताकत रखती हैं। चाहे आप समोसे खाएँ, चाहे आप आलू बंडे खाएँ, चाहे आप आलू चिप्स खाएँ, चाहे कोई भी फ्राइज खाएँ, ये वास्तव में जो फ्राइड फूड है ये प्रो इंफ्लेमेटरी है, उन इंफ्लेमेशन करने की ताकत रखती हैं। जितने भी आप रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स खाते हैं, जो आप मैदा खाते हैं, मैदे से बनी हुई चीज खाते हैं, आप मेस्ता, पास्ता खाते हैं, मैक्रोनी खाते हैं, ये जितनी चीजें हैं ये वास्तव में रिफाइंड कार्ब्स होती हैं और ये आपके बॉडी के अंदर इंफ्लेमेशन को करने की और इंफ्लेमेशन को बढ़ाने की ताकत रखती हैं। नाउ आप जितने भी शुगर ड्रिंक्स लेते हैं, चाहे आप वो उस तरह के लें जिसमें कि हाई फ्रक्टोज कॉर्न सिरप पड़ा हुआ है या शुगर पड़ी हुई है, आप जब इन्हें इस्तेमाल करते हैं तो आप इंफ्लेमेशन को बढ़ाने की ताकत रखते हैं। नाउ आप जो फैट्स इस्तेमाल करते हैं उनको ध्यान से देखिए। आप अगर रेगुलरली रेड मीट लेते हैं, आप प्रोसेस्ड मीट लेते हैं जो मार्केट में अवेलेबल होता है, आप मार्गरीन इस्तेमाल करते हैं, तो इनमें वास्तव में जो सैचुरेटेड फैट है वो काफी ज्यादा मात्रा में होता है। इनफैक्ट ट्रांस फैट भी होता है, उन ये अल्टीमेटली इंफ्लेमेशन को बढ़ाने की ताकत रखते हैं। नाउ अगर आपको ऐसा लगता है कि बॉडी के अंदर इंफ्लेमेशन है, तो ऐसी क्या चीजें हैं जो आप पीने में अगर इस्तेमाल करें तो जो इंफ्लेमेशन है उससे कुछ हद तक छुटकारा पाया जा सकता है। तो क्या ऐसे ड्रिंक्स हैं जो एंटी इंफ्लेमेटरी की कैटेगरी में आते हैं और इंफ्लेमेशन को रिड्यूस करने की ताकत रखते हैं? जो स्टडीज कहती हैं कि water is the most important anti inflammatory drink.
आप पानी अच्छी मात्रा में अगर पीते हैं, पानी ज्यादा मात्रा में पीते हैं, तो आपका जो आपकी जो बॉडी है, जो टॉक्सिन्स है उनको फ्लश करके यूरिन में निकाल देती है। अगर बॉडी जो टॉक्सिन्स है उनको फ्लश करके यूरिन में निकाल देगी तो आपके बॉडी के अंदर जो एंटी इंफ्लेमेटरी जो कंपाउंड्स हैं उनके अमाउंट नेचुरली कम हो जाएगी, तो जो प्रो इंफ्लेमेटरी एक्शन है वो कम हो जाएगा। ऐसे ही चाय, जो टी है, in particularly the green tea, आपको काफी हेल्प करती है। नंबर तीन पर आते हैं कॉफी। अगर कॉफी इस्तेमाल करते हैं, साइंस ऐसा मानती है कि ये एंटी इंफ्लेमेटरी की कैटेगरी में आती है। एंड नंबर चार है मिल्क। जो डेयरी मिल्क आप इस्तेमाल करते हैं वो भी एक पार्शियली जो एंटी इंफ्लेमेटरी एक्शन है वो लेके चलता है। तो पानी सबसे इंपॉर्टेंट है, ज्यादा से ज्यादा पीजिए। टी इंपॉर्टेंट है, सभी टी इंपॉर्टेंट है, but green tea possibly is the most important and coffee is important. ये तीनों चीजें ऐसी हैं जो ड्रिंक की कैटेगरी में आती हैं और एंटी इंफ्लेमेटरी एक्शन की ताकत रखती हैं। जितने भी एसिडिक जूसेस आप पीते हैं, चाहे आप ऑरेंज जूस पिए, चाहे मौसमी का जूस पिए, एप्पल जूस पिए, जो भी आप जूस लेते हैं जो एसिडिक है इन नेचर, वो वास्तव में एंटी इंफ्लेमेटरी एक्शन लाने की ताकत रखता है। जो भी आप स्मूदीज आई मीन इस्तेमाल करते हैं उनमें कर्ड होता है, प्लस फ्रूट्स होते हैं बहुत सारे, वो भी एंटी इंफ्लेमेटरी की कैटेगरी में आता है। इनफैक्ट जो मॉडरेट अमाउंट अल्कोहल है, पर्टिकुलरली द रेड वाइन, साइंटिफिकली कि जो रेड वाइन है वो भी इंफ्लेमेशन को रिड्यूस करती है, क्योंकि इसमें कुछ इस तरह के आई मीन एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जैसे रेजर्वेट्रॉल। ये इस तरह के जो एंटीऑक्सीडेंट हैं ये बहुत सारे इंफ्लेमेशन को फाइट करने की ताकत रखते हैं। नाउ बहुत लोग ये क्वेश्चन पूछते हैं कि मैं अंडा खाता हूं तो अंडे को इंफ्लेमेटरी में माना जाएगा या एंटी इंफ्लेमेटरी में माना जाएगा। अगर हम साइंटिफिकली देखें तो इसको एंटी इंफ्लेमेटरी में माना जाएगा। आपको अंडे खाने चाहिए। जो अंडे हैं they are excellent source of vitamin D. और जो विटामिन डी है ये एंटी इंफ्लेमेटरी इफेक्ट इसका बहुत सिग्निफिकेंट है। ये बात सही है कि जो विटामिन डी है is a very very strong source of protein and B complex. तो विटामिन डी है, प्रोटीन है एंड बी कॉम्प्लेक्स है। जहां तक अंडों का सवाल है या एग्स का सवाल है, इसमें antioxidant carotenoids particularly lutein significant amount में होता है। तो इसलिए जो ह्यूमन बॉडी में जब एग पहुंचता है तो बहुत सारे एंगल से आपको हेल्प करने की ताकत रखता है। इसमें चूंकि विटामिन डी अच्छी मात्रा में है एंड ये जो विटामिन डी है ये एंटी इंफ्लेमेटरी एक्शन लेके आता है। नो अगर सभी के सभी डीप फ्राइड आइटम्स इंफ्लेमेशन क्रिएट करते हैं तो अगर मुझे स्नैक में कुछ खाना है, कुछ खाने का मन है एज पार्ट ऑफ स्नैक्स, तो मुझे फिर क्या खाना चाहिए? ये बिल्कुल लॉजिकल क्वेश्चन है जो आपके मन में आएगा। Now berries are the all all time choice. आप स्ट्रॉबेरी खाइए, आप ब्लूबेरी खाइए, जो भी बेरीज हैं they are all time choice और ये आपको हमेशा हेल्प करेंगी। जो टार्ट चेरीज है they are all time choice, ये आपको हेल्प करेंगी। जो प्लम्स अवेलेबल होती हैं उन्हें खाइए, ये एंटी इंफ्लेमेटरी होती हैं, इन आपको मदद करेंगी। जो केल है, जो पहले मैंने बात की, जो एंटी इंफ्लेमेटरी फूड है, उसके चिप्स अवेलेबल होते हैं, तो केल के चिप्स लीजिए, उनको खाइए, वो मदद करेगा। एप्पल खाइए, आपको हेल्प मिलेगी। जो नट्स हैं वास्तव में इन स्मॉल और मॉडरेट अमाउंट, ये एंटी इंफ्लेमेटरी एक्शन लेके आती हैं, ये टेस्टी होती हैं, इनमें प्रोटीन अच्छा होता है, न्यूट्रिशियस होती हैं, इन आपको एंटी इंफ्लेमेटरी एक्शन लेके चलती हैं। इसके अलावा आप डार्क चॉकलेट इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका जो एक एंटी इंफ्लेमेटरी एक्शन है वो बहुत सिग्निफिकेंट है। तो अगर हम ध्यान से देखें, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आपके मन में होते हैं जो फूड है और इंफ्लेमेशन इनको लेके। तो अगर आप ध्यान से देखें, कुछ ड्रिंक्स ऐसे हैं जो इंफ्लेमेशन को कम करने में आपकी मदद करते हैं, कुछ खाने की चीजें ऐसी हैं जो इंफ्लेमेशन कम करने में मदद करती हैं, कुछ खाने की चीजें ऐसी हैं जो इंफ्लेमेशन को बढ़ाती हैं। तो इन सभी चीजों को आपको खुली आंख से देखना है सो that आपकी बॉडी के अंदर इंफ्लेमेशन का जो एक स्पेक्ट्रम है वो मिनिमाइज हो जाए, और वो मिनिमाइज हो जाए तो आपकी जो बॉडी है वो अननेसेसरी कॉम्प्लिकेशंस में ना जाने पाए। अगर जो आई मीन इन्फ्लेमेशन और उससे जुड़े हुए क्वेश्चंस हैं उनको समझने में यह वीडियो हेल्प करता है तो जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.